यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, मैं हूँ अवंतिका यादव और आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak पर अब बनेगी बात, क्योंकि मुख्यमंत्री मनोहर लाल के साथ में आंगनबाड़ी वर्कर्स की मीटिंग चल रही है। ये बड़ी खबर इस वक्त चंडीगढ़ से, जहाँ पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के साथ में आंगनबाड़ी वर्कर्स की बैठक चल रही है। आंगनबाड़ी वर्कर्स के साथ में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर बातचीत कर रहे हैं और साथ ही सीएम हाउस में ये वार्ता चल रही है। सीएम हाउस में बातचीत चल रही है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की आंगनबाड़ी वर्कर्स के साथ में आंगनबाड़ी वर्कर्स का पाँच सदस्यीय मंडल बैठक में शामिल है, जिसके साथ मुख्यमंत्री बातचीत कर रही हैं। आंगनबाड़ी वर्कर्स कई दिनों से प्रदर्शन कर रहे हैं और आज मुख्यमंत्री से बातचीत उनकी ओर से की जा रही है। आंगनबाड़ी वर्कर्स और सीएम के बीच में बातचीत हो रही है। चंडीगढ़ से ये बड़ी खबर और सीएम हाउस में ये बातचीत चल रही है। लेकिन साथ ही सवाल ये भी कि क्या अब बात बनती हुई नजर आएगी, क्योंकि आंगनबाड़ी वर्कर्स बीते कई दिनों से लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और साथ ही कई मांगे उनकी ओर से उठाई जा रही हैं। तो पिछले कई दिनों से हरियाणा के अलग-अलग जिलों में आंगनबाड़ी वर्कर्स का प्रदर्शन अब समाप्त हो सकता है। सीएम ने आंगनबाड़ी वर्कर्स के एक प्रतिनिधि मंडल को बातचीत के लिए बुलाया है। चंडीगढ़ में हरियाणा के मुख्यमंत्री निवास पर सीएम के साथ आंगनबाड़ी वर्कर्स की बातचीत चल रही है। लेकिन यहां पर बड़ा सवाल ये उठता है कि जब सरकार ने बातचीत कर मामले को सुलझाना था तो फिर पूरे देश में, पूरे प्रदेश में इतने दिन तक धरना प्रदर्शन क्यों होने दिया गया? पूरे प्रदेश में क्यों आंगनबाड़ी वर्कर्स को विरोध प्रदर्शन इतने लंबे समय तक करने दिया गया? और इतना ही नहीं, जब आंगनबाड़ी वर्कर्स खुद बातचीत के लिए चंडीगढ़ आ रही थी तो उन्हें रोका गया। लेकिन इसी मामले पर हम बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या अब आंगनबाड़ी वर्कर्स के साथ में बातचीत सुलझती हुई नजर आएगी, क्या बातचीत से कोई समाधान निकलता हुआ नजर आएगा। तो आंगनबाड़ी वर्कर्स की मुख्यमंत्री के साथ में बातचीत चल रही है, सीएम हाउस में ये बातचीत चल रही है। लेकिन क्या इस बातचीत से अब हल निकलेगा? क्या जो मांगे हैं आंगनबाड़ी वर्कर्स की वो मानी जाएंगी? इसी पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है जय भगवान अग्रवाल, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जो कि सीटू के राज्य महासचिव हैं। स्वागत है आपका Khabrain Abhi Tak पर। जय भगवान जी, मुख्यमंत्री के साथ में बातचीत चल रही है, क्या लगता है अब बात बनेगी यहाँ पर?
देखिए, हम शुरुआती दौर से ही, मतलब ये इतिहास है हरियाणा के अंदर कि पहली बार हरियाणा की पचास हज़ार से ज़्यादा वर्कर्स और हेल्पर्स हड़ताल पे हैं और ये कोई साधारण मसला नहीं है।
हम्म।
और पिछला एक महीना हो गया, बातचीत तो पहले भी इसका हल किया जा सकता था, लेकिन जिस ढंग से हरियाणा की सरकार और यहाँ के जो प्रशासनिक अधिकारी पूरे मामले को जिस ढंग से इन्होंने डील किया है, उसमें बहुत सारी समस्या है और ये गुस्से को नहीं भांप पाए। आप अंदाज़ा लगाइए, एक योजना जो है वो तैंतालीस साल से चल रही है और उस योजना में 35-40 साल एक वर्कर या हेल्पर काम करती है, उसके बावजूद भी उसका जो वेतन है वो आज के दिन केंद्र और राज्य का टोटल अगर मिला लिया जाए तो वो कुल मिला के वर्कर को आज के दिन आठ हज़ार एक सौ चालीस रुपये मिलता है और हेल्पर को तीन हज़ार आठ सौ बीस रुपये मिलता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ना कोई सामाजिक सुरक्षा है, ना कोई पेंशन है, ना कोई रिटायरमेंट बेनिफिट है। तो ऐसी स्थिति में वर्कर क्या करेंगी?
हम्म।
चालीस साल तक जिस विभाग के अंदर सेवा कर रही है, तो ये बड़ा गुस्सा जो है, ये गुस्सा है सरकार की नीतियों के विरोध में, बेसिकली जो उनके अंदर भरा हुआ है, ये केंद्र की सरकार के खिलाफ भी है, ये हरियाणा की सरकार के खिलाफ भी है।
जी। हम्म। लेकिन मुख्यमंत्री कहते हैं कि हमने कोई वायदा नहीं किया था जिसको लेकर यहाँ विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, आवाज उठाई जा रही है। तो मुख्यमंत्री की ओर से या सरकार की ओर से कोई वायदा ऐसा नहीं किया गया था?
नहीं, ये असल में मुख्यमंत्री जो बोल रहे हैं, दो हज़ार तेरह के अंदर एक पैंतालीसवां श्रम सम्मेलन हुआ था, जिसमें उस समय पर यूपीए की सरकार थी और बीजेपी सर, बीजेपी पार्टी जो है वो विपक्ष की पार्टी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये उस कॉन्फ्रेंस के अंदर केंद्र सरकार ने और तमाम जो है राज्य की सरकारों का एक वो मंच है, उसने स्वीकार किया था कि स्कीम वर्कर्स, जिसमें आंगनवाड़ी वर्कर हेल्पर भी शामिल है, आशा भी है, मिड डे मील भी है, कि इनको आप कर्मचारी का दर्जा दो, इनकी सामाजिक सुरक्षा की गारंटी करो और इनको न्यूनतम वेतन दो।
हम्म।
ये 2013 की बात है, पैंतालीसवां श्रम सम्मेलन था, उसमें ये सर्वसम्मति से पारित हो गया।
हाँ।
उस समय की सरकार ने ये आगे नहीं बढ़ाया, यूपीए की सरकार ने इसको आगे एग्जीक्यूट नहीं किया।
हम्म। हम्म।
उस समय बीजेपी की जो बीजेपी जो पार्टी वो इस पे सिग्नेटरी है, वो इसको उठाने वाली है इस इशू को और उसमें सहमत है।
हम्म।
तब उनकी सरकार आई केंद्र के अंदर, हरियाणा के अंदर भी उनकी सरकार आई। तो आते ही अब ये जो मुख्यमंत्री महोदय जो कह रहे हैं, ये अपनी ही बात से पलट रहे हैं।
हाँ। नहीं, तब समर्थन दिया, लेकिन ये कोई वायदा नहीं किया गया चुनाव के समय में भी कि आंगनबाड़ी वर्कर्स जो है उनका वेतनमान बढ़ाएंगे या आंगनबाड़ी वर्कर्स को लेकर कोई खास वायदा नहीं किया गया था। अगर 2013 में
नहीं, Indian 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 labour conference जो है वो अपने आप में एक स्टेचुरी बॉडी है, उसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार है, उसके लेबर डिपार्टमेंट तमाम विभाग उसके अंदर शामिल हैं। अगर वो कोई एक रेजोल्यूशन पास करती है और केंद्र की सरकार जो है, बीजेपी की सरकार, उसका जो राष्ट्रीय जो घोषणा पत्र है, आप उसको देखिएगा, दो जो दो हज़ार चौदह में जो है, जो इनका घोषणा पत्र है, उसमें बाकायदा दर्ज है कि हम जो है इनके लिए एक ऐसे वेतन की इस दिशा में हम बढ़ेंगे, वो हम करेंगे। अब बात यह है कि अब मुख्यमंत्री महोदय अगर डिनाई कर रहे हैं तो यह अलग बात है, हम यही मांग कर रहे हैं न केवल आंगनवाड़ी के बारे में बल्कि मिड डे मील वर्करों के बारे में, आशा वर्कर्स के बारे में। आप देखिए एक करोड़ महिलाएं हैं हिंदुस्तान के अंदर स्कीम्स के अंदर जो काम कर रही हैं, जो स्कीम केंद्र सरकार द्वारा संचालित है, जिनको राज्य लागू करते हैं।
जी।
अभी राज्य में भी बीजेपी की सरकार है, आपके केंद्र में भी बीजेपी की सरकार है, लेकिन उसके बावजूद भी चार साल अभी केंद्र सरकार का आखिरी बजट था जो पूर्ण बजट जो होता है, एक नए पैसे की बढ़ोतरी नहीं की गई।
जी। जी।
अब हरियाणा सरकार जो है उससे भी मांग हम लगातार कर रहे हैं।
हाँ।
पिछला एक साल में मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, पिछले साल 2 जनवरी 2017 को मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने अपने निवास पर ही हमारे यूनियन के प्रतिनिधिमंडल को बुलाया था।
जी।
सीटू और सर्व कर्मचारी संघ से जो संबंधित यूनियन है उसको बुलाया था, बातचीत की। उन्होंने कहा कि हाँ आपकी बढ़ोतरी जायज है, की जाएगी, आपकी फाइल चला देते हैं। सेकंड टाइम फिर हम 28 फरवरी को मिले मुख्यमंत्री महोदय से, तभी उन्होंने कहा कि हाँ चल रहा है ये प्रोग्राम, आपकी फाइल चल रही है। एक साल हो गया, कोई महीना नहीं गुजरता जब वर्कर्स धरने प्रदर्शन में नहीं होते।
हाँ।
इस बीच में हड़ताल भी दो बार हुई है।
नहीं, विरोध प्रदर्शन, धरने प्रदर्शन तो लगातार देखी जा रहे हैं। हरियाणा के अंदर कई वर्ग से जो कर्मचारी हैं वो धरने प्रदर्शन लगातार कर रहे हैं। लेकिन जय भगवान अग्रवाल जी, जब 2013 में जो तत्कालीन सरकार थी उसने आपकी बातों को माना, लेकिन उसके बाद उसी सरकार ने काम नहीं किया। अभी उसी सरकार के विधायक आकर आपके यहाँ पर धरने प्रदर्शन में समर्थन देते हैं, तो कितना भरोसा आपको उसमें नजर आता है?
नहीं देखिए, वो आ, एक जनतंत्र के अंदर सबको ये नजर आता है कि आगे वोट लेना है, उनको जो है लोगों के बीच में जाना है, तो ये उनकी जिम्मेदारी बनती है, वो आएंगे, उसका वेलकम है। लेकिन हम ये भी आ, हम जानते हैं कि उनकी जो उनकी जब सरकारें थी तो उनकी क्या स्थिति थी, ये हम जानते हैं। लेकिन इसके बावजूद जो आज सत्ता में है, बेसिकली जो है उसका रुख क्या है, हम मांग क्या कर रहे हैं? मांग सिर्फ यही कह रहे हैं कि आप जो है कम से कम चौथे दर्जे का मान लो।
हम्म।
एक आंगनवाड़ी जो वर्कर है उसकी जो क्वालिफिकेशन है, उसका जो इंटरव्यू है, जो सिलेक्शन है, उस वो सिलेक्शन जो है वो एक तरीके से थर्ड क्लास एम्प्लॉयज के रूप में है।
हम्म।
अगर उसी उसको देखोगे आप थर्ड क्लास भी ना मान, आप फोर्थ क्लास एम्प्लॉयज अगर मानेंगे, हम ये कह रहे हैं कि चलो केंद्र सरकार का न्यूनतम वेतन है अठारह हजार रुपए, हम अठारह हजार को छोड़ देते हैं।
जी। हम्म।
आप हरियाणा सरकार का चौथे दर्जे के कर्मचारी का वेतन जो है वो मिनिमम वेज आज, आज वो सोलह हजार नौ सौ रुपए है।
जी। हाँ।
आप उस पर बात कीजिएगा, उस पर नहीं कर रहे।
हम्म।
हेल्पर जो है, जो हेल्पर पच्चीस हजार की संख्या है, सरकार अब कह रही है कि इनका कोई हम किसी भी कैटेगरी में हम नहीं डाल सकते। वर्कर्स के बारे में फिर भी वो ये कह रही है कि हम मजदूरों की श्रेणी में इनको शामिल कर सकते हैं, जो हरियाणा सरकार का न्यूनतम वेतन है उसमें भी वो ये कह रहे हैं कि हम इनको सेमी स्किल्ड और स्किल्ड में हम डाल रहे हैं। हम कह रहे हैं कि ये नहीं है, आप सेमी स्किल्ड कैसे कहोगे, इसको स्किल्ड तो आपको मानना ही पड़ेगा, वो पढ़े लिखे हैं। आपने जो कैटेगराइजेशन जो कर रखा है उस कैटेगराइजेशन के अंदर इनकी जो क्वालिफिकेशन है वो स्किल्ड के अंदर आती है, तो आप ऊपर से उसके एक्सपीरियंस का बेस्ट भी आप उसका मानिए और हेल्पर का को अकुशल तो मानिए, अकुशल मजदूर तो मानिए।
जी। जी। लेकिन अब अब मुख्यमंत्री के साथ में मुख्यमंत्री निवास पर जो बैठक चल रही है, आपको लगता है वहां पर ये जो आपकी बातें हैं इसको माना जाएगा, और अगर नहीं माना जाता है तो फिर आगे क्या रणनीति रहेगी?
देखिए, ये आंदोलन जो है वो लगभग एक महीना इसको हो गया है और सीटू और सर्व कर्मचारी संघ के नेतृत्व में हमारी आंगनवाड़ी वर्कर्स एंड हेल्पर्स यूनियन वो इस आंदोलन में उसने हड़ताल का आह्वान किया है।
हम्म। जी। जी।
19 फरवरी से हड़ताल जारी है और इस बीच में भी दो तीन बार वार्ताएं हमारी हुई है।
हम्म। जी।
माननीय मुख्यमंत्री महोदय के साथ हमारी 28 फरवरी को भी वार्ता हुई जो रात के 10 बजे वो टूट गई वो वार्ता।
जी।
उस समय भी हमारा पक्ष ये था कि कुछ आप इतनी तो बढ़ोतरी कीजिए, गुजारे लायक तो कीजिए आप। चलो ठीक है, आप ये आपके पास सीमाएं हैं बजट की, अठारह हजार आप नहीं दे सकते, लेकिन आप ऐसा तो मत कीजिए।
जी। जी। जी।